PNG पर सबसे ज्यादा Tax, जमीन पर नहीं मिल रहा है उद्योगों का हक। नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। मध्य प्रदेश के बजट में उद्योग कर रहे राहत मिलने की अपेक्षा। प्रदेश के अनुपूरक बजट में तीस हजार करोड़ से ज्यादा है आवंटन किए जा रहे हैं। प्रदेश में उद्योगपति व्यापारी उम्मीद कर रहे हैं कि हजारों करोड़ के प्रस्तावों में उनका भी ध्यान रखा जाएगा। PNG पर मध्य प्रदेश देश में सबसे ज्यादा Tax लेने वाले राज्य बन चुका है। उद्योग सवाल कर रहा है कि ऐसे में प्रदूषण रहित ईंधन को बढ़ावा कैसे मिलेगा। प्रदेश के उद्योगों को अब तक उनकी जमीन पर हक नहीं दिया जा रहा है। इसका नतीजा ये है कि उद्योगों की बैलेंस शीट कमजोर हो रही है। दाल उद्योग और खाद्यान्न व्यापारी परेशान है कि चार पांच वर्षों में से मंडी Tax की विसंगति पर आवाज बुलंद कर रहे हैं, लेकिन हल कुछ भी नहीं निकला है। बारह फरवरी के बजट में मोहन सरकार से ऐसी तमाम मांगों और मुद्दों के निराकरण की उम्मीद प्रदेश का उद्योग जगत कर रहा है। प्रदेश की औद्योगिक व्यावसायिक राजधानी इंदौर सहित अन्य क्षेत्रों में बीते वर्षों में प्रशासन ने उद्योगों में प्रदूषण रहित ईंधन की मुहिम चलाई थी। एयर क्वालिटी इंडेक्स सुधारने के लिए शहर से लेकर औद्योगिक क्षेत्रों में उपयोग होने वाले बॉयलर में लकड़ी, कोयला और धुआं पैदा करने वाले जीवाश्म ईंधन प्रतिबंधित कर दिए गए। उद्योगों में इस पर अमल किया गया और बॉयलर बदल दिए गए। अब उद्योग परेशान है क्योंकि प्रदूषण रहित ईंधन की ओर उठाया उनका सकारात्मक कदम सरकारी नीतियों की वजह से उन्हें महंगा पड़ रहा है। दरअसल पाइप के जरिए उद्योग तक भेजी जा रही प्राकृतिक गैस पर मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा Tax वसूल रहा है। एसोसिएशन ऑफ Industries मध्य प्रदेश के अध्यक्ष योगेश मेहता कहते हैं कि PNG पर महाराष्ट्र में चार प्रतिशत Tax लगता है। मध्य प्रदेश में PNG पर सरकार तेरह प्रतिशत वैट वसूल रही है। जीएसटी लागू होने के बाद पेट्रोल, गैस और शराब ये तीन वस्तुएं हैं जिन पर वैट लागू होता है। इसका असर ये है कि उद्योगपति गैस पर तेरह प्रतिशत Tax हो चुका है, लेकिन उसका Tax क्रेडिट उसे नहीं मिल रहा है। वेट के चुकाए Tax को ही वह जीएसटी में संयोजित नहीं कर पा रहे हैं। एसोसिएशन ने तमाम उद्योगों की ओर से सरकार को ज्ञापन भेजा है कि ईंधन से वेट कम किया जाए, जिससे प्रदेश के उद्योगों की उत्पादन लागत तो घटेगी ही, वे प्रदूषण रहित ईंधन अपनाने के लिए प्रेरित भी होंगे। प्रदेश सरकार नए उद्योगों को स्थापित करने के विभिन्न योजनाओं में सब्सिडी देती है। कृषि आधारित फूड प्रोसेसिंग, रोजगार सृजन और ऐसे ही आधार पर सब्सिडी का प्रावधान है। घोषणा के बाद भी उद्योग जो सब्सिडी की राशि जारी नहीं हो रही है। एआईएमपी के आंकड़े बता रहे हैं कि इंदौर में ही दो सौ उद्योग सब्सिडी जारी नहीं होने से परेशान हैं। देरी से जारी हो रही सब्सिडी उद्योगों को प्रदेश की नीतियों के प्रति अविश्वास पैदा कर रहे हैं। इसी के साथ उनका संचालन भी मुश्किल हो रहा है। बजट में सब्सिडी के लिए न केवल मद आवंटित हो, बल्कि बिना लाल फीताशाही के उद्योगों तक उनका पैसा पहुंचाने की व्यवस्था भी सुनिश्चित करें। प्रदेश के उद्योग जिन्हें दशकों पहले सरकार ने जमीन आवंटित की थी, वे प्रीमियम राशि से लेकर लीज रेट तक चुका रहे हैं, लेकिन उद्योगों की जमीन पर हक नहीं दिया गया है। उद्योगपति और एआईएमपी के पूर्व अध्यक्ष प्रमोद डफरिया कहते हैं कि इसका असर ये है कि बैंक गारंटी से लेकर लोन तक के उद्योगों के जमीन का मूल्य शामिल नहीं हो रहा है। उद्योगों की बैलेंस शीट इससे कमजोर हो रही है। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।